हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, अगर आप एक pf मेंबर है तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, अगर आपका कंपनी बंद हो चुका है, आपका एम्प्लॉयर का अता पता नहीं है, अपने pf अकाउंट में जो भी अमाउंट है उसे claim करना चाहते हैं, उसे विड्रॉ करना चाहते हैं, लेकिन उसे जब विड्रॉ करने के लिए जाते हैं तो आपका claim नहीं हो पाता है, क्योंकि आपके pf अकाउंट में किसी भी प्रकार से केवाईसी अपडेट नहीं है। जब केवाईसी अपडेट नहीं होता तो दोस्तों ऑनलाइन तरीके से आप claim नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये भी समस्या आ रहा है, जब भी आप अपना केवाईसी अपडेट करने के लिए जाते हैं, आप ऑनलाइन तरीके से सबमिट कर देते हैं, लेकिन आपका केवाईसी अप्रूव नहीं हो पा रहा है क्योंकि आपका कंपनी बंद हो चुका है। अगर दोस्तों आपके पास भी इस प्रकार से समस्या आ रहा है तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। इस वीडियो को कंप्लीट मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपका कंपनी बंद हो चुका है, आपका एम्प्लॉयर का अता पता नहीं है और आपके pf अकाउंट में केवाईसी भी अपडेट नहीं है, तो इस केस में जो भी pf का अमाउंट है उसे आप विड्रॉ किस प्रकार से करेंगे, इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ पूरा कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों अगर आपके पास भी समस्या आता होगा तो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। वीडियो देखने के बाद आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा, आपका जो भी प्रॉब्लम आ रहा है उसका सोल्यूशन भी इस वीडियो के माध्यम से हो जाने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक निवेदन, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए रेड कलर सब्सक्राइब का बटन मिलता होगा, उस पर क्लिक कर देना है। बेल घंटे भी आप लोग को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। सबसे पहले दोस्तों स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे pf अकाउंट में लॉगिन हो चुका है। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पे केवाईसी वाला सेक्शन में आ चुका हूँ। केवाईसी वाला सेक्शन में आने के बाद दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूँ, कुछ जानकारी देना चाहता हूँ, ताकि दोस्तों जो भी आगे मैं आपको बताने वाला हूँ सब कुछ समझ आ सके। दोस्तों अगर आप अपने pf अकाउंट से किसी भी प्रकार से claim करना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों दो प्रोसेस होता है, दो माध्यम होता है। पहला माध्यम होता है ऑनलाइन, दूसरा माध्यम होता है ऑफलाइन। चलिए ऑनलाइन माध्यम की बात करता हूँ, कब आप ऑनलाइन माध्यम से अपने pf अकाउंट से claim कर सकते हैं। तो सिंपल से दोस्तों सरल भाषा में समझ लीजिए, ऑनलाइन माध्यम से तभी आप claim कर सकते हैं जब आपके pf अकाउंट में केवाईसी अपडेट होगा, जैसे Bank Kyc, पैन केवाईसी और आधार केवाईसी। अगर तीनों केवाईसी अपडेट है तो इजी वे में दोस्तों आप अपना pf से जो भी अमाउंट होगा ऑनलाइन माध्यम से आप निकाल सकते हैं। जनरली दोस्तों अगर आपका Bank Kyc और आधार केवाईसी अपडेट है तो दोस्तों तब भी आप निकाल पाएंगे, ठीक है। पैन कार्ड रहे या ना रहे कोई जरूरी नहीं होता, लेकिन किसी केस में जरूरी होता है, जैसे पचास हजार से ज्यादा विड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है, पाँच साल से कम है आपका सर्विस टाइम और फुल एंड फाइनल pf का कर रहे हैं, तब दोस्तों इस केस में पैन कार्ड जरूरी होता है क्योंकि वहाँ पे टीडीएस कट जाता है, ठीक है। तो सिंपल समझ लीजिए, अगर आपका केवाईसी अपडेट है तब दोस्तों ऑनलाइन माध्यम से निकाल सकते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। अगर आपका केवाईसी अपडेट नहीं है, ठीक है, तब इसका क्या प्रोसेस होता है वो पहले मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले मैं आपको समझाना चाहता हूँ, अगर दोस्तों आपका केवाईसी अपडेट ना होने का रीजन यहाँ पे क्या आ रहा है, आपका कंपनी बंद हो चुका है, आपका एम्प्लॉयर का अता पता नहीं, आप केवाईसी सबमिट कर रहे हैं, ठीक है, सबमिट करने के बाद स्टेटस में आपके पास हो जा रहा है pending with employer for digital signature. ऐसा इसलिए आ रहा है क्योंकि दोस्तों आपका कंपनी यहाँ पे अता पता नहीं, आपका कंपनी बंद हो चुका है। जब कंपनी बंद हो जाता है तो आपका केवाईसी अपडेट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो इसका एक ही ऑप्शन बचता है, एक ही इसका सोल्यूशन ऑफलाइन माध्यम से आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, कंप्लीट प्रोसेस बता देता हूँ ऑफलाइन माध्यम से किस प्रकार से गुजरिएगा, किस प्रकार से आपको फॉर्म भरना है, कौन सा फॉर्म भरना है और ऑफलाइन का क्या प्रक्रिया है, तो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो आपको एक नया पेज ले लेना। नया पेज ले लेने के बाद सर्च में आपको टाइप करना है epfo। जैसे जैसे epfo टाइप करते हैं उसके बाद पहला ही वेबसाइट आपका नजर आता है, इस पर आपको क्लिक कर देना।
जैसे क्लिक करेंगे आपके पास इस प्रकार से खुल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर सर्विस पर जाना है, सर्विस पर जाने के बाद फॉर एम्प्लॉइज पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे दोस्तों फॉर एम्प्लॉइज पर क्लिक करते हैं आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस खुलकर आ जाता है। अब दोस्तों नीचे देखिए यहाँ पे नजर आता होगा इंपॉर्टेंस लिंक, ठीक है। इंपॉर्टेंस लिंक पर आने के बाद यहाँ पे देखिए नजर आता होगा know which claim form submit, ठीक है। यहाँ पे फॉर्म के बारे में बताया गया कौन सा फॉर्म भरिएगा। सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं आपके पास देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पे खुलकर आ जाता है और यहाँ पे आपके पास फॉर्म नजर आ जाता है, ठीक है। यहीं पे दोस्तों कंपोजिट फॉर्म नजर आता होगा, जैसे यहाँ पे मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो यहाँ पे दो फॉर्म आता है, दोनों फॉर्म के बारे में आपको बता देता हूँ। पहला फॉर्म यहाँ पे देख सकते हैं नजर आता होगा कंपोजिट claim फॉर्म आधार, ठीक है। ये व्यक्ति तभी भर पाएंगे जब दोस्तों आपके pf अकाउंट आधार लिंक है और ऑफलाइन तरीका से आप निकालना चाहते हैं अमाउंट, तब दोस्तों आपको फॉर्म नंबर वन डाउनलोड करना है आधार लिंक होने पर, ठीक है। अगर आपके पास किसी भी प्रकार से केवाईसी अपडेट नहीं है और आपका कंपनी बंद हो चुका है, आप केवाईसी अपडेट नहीं करा पा रहे हैं, तब दोस्तों यहाँ पे composite claim form none Aadhaar है नजर आता है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझ आ सके। इसी फॉर्म के माध्यम से आप pf का भी पैसा निकाल सकते हैं एडवांस में, पेंशन का भी फुल एंड फाइनल निकाल सकते हैं और pf का भी अगर फाइनल निकालना चाहते हैं वो भी सेटलमेंट करना चाहते हैं, ठीक है। उससे पहले इस फॉर्म को भरने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, नीचे को आ जाना है। नीचे का आने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले सिग्नेचर मोहर मांगा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे नजर आता होगा, यहाँ पे मैं आपको पढ़ देता हूँ, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं, नियोक्ता के हस्ताक्षर, employer के सिग्नेचर, ठीक है, नियोक्ता का पद नाम एवं सील, मतलब जो आपका कंपनी होता है उसका हस्ताक्षर और मोहर मांगा जाता है। लेकिन सो यहाँ पर समस्या ये आ रहा है, आपका कंपनी बंद हो चुका है, आपका कंपनी अता पता है ही नहीं, तो सिग्नेचर मोहर लाए तो लाए कहाँ से, ठीक है, समझ आ गया होगा। लेकिन सो यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार से घबराने वाली बात नहीं है। इस वीडियो में दोस्तों मैं लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ इस केस में आप क्या कीजिएगा, epfo क्या करना है। अगर आपका कंपनी बंद हो चुका है, आप ऑफलाइन तरीके से claim करना चाहते हैं, इस केस में यहाँ पे किससे आप सिग्नेचर मोहर करवाएंगे, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। आपको घबराने वाली बात नहीं है। चलिए मैं आपको सबसे पहले प्रूफ ही दिखा देता हूँ, ठीक है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे epfo का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है और यहाँ पे दोस्तों सभी प्रकार से यहाँ पे जो भी प्रॉब्लम होता है उसका सोल्यूशन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। चलिए मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको नजर आता है वन फिफ्टी टू नजर आता होगा, यहाँ पे मैं हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है। चलिए मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, what if my employer is not available to sign the claim form, मतलब वहाँ पे claim फॉर्म पर आपके employer का सिग्नेचर चाहिए, तो जब मेरा employer अवेलेबल नहीं है तो कौन वहाँ पे कर सकता है सिग्नेचर, उसके बारे में यहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है और the establish has the closed, मतलब जो कंपनी तो बंद हो चुका है उसका अता पता नहीं है, तो वहाँ पे claim फॉर्म पे मैं किससे सिग्नेचर कराऊं उसका यहाँ पे जानकारी मिलने वाला। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ प्रूफ। इसके लिए यहाँ पे इस पर मैं क्लिक करता हूँ, इसका आंसर में देखिए लिखा हुआ है इन सच सिनेरियो, इस केस में क्या होगा, the claim form may be attested by the manager of bank. Simple से समझिए, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है manager of bank in which your saving bank account is currently maintain. Simple समझ लीजिए, जिस बैंक अकाउंट में आपका सैलरी आ रहा है, ठीक है, समझिए जिस बैंक अकाउंट में आपका सैलरी आ रहा है उस बैंक में आपको जाना है और वहां से जो मैनेजर होगा उससे आपको सिग्नेचर मोहर करवा लेना है, ठीक है। सिग्नेचर मोहर करवाने के बाद जो फॉर्म आएगा मैं आपको बताऊंगा कहाँ पे जमा करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट देना, सब कुछ इधर लिखा हुआ है, इधर देख सकते हैं। ऑथराइज ऑफिस में आपको जाकर जमा करना है, मतलब जो आपका रीजनल ऑफिस होगा वहाँ पे आपको जमा कर देना है। तो यहाँ सबको क्लियर हो गया कहाँ से आपको सिग्नेचर करना है, employer के जगह पे, और सेविंग बैंक अकाउंट में जो होगा वहाँ पे आपको जाना है, मैनेजर से आपको सिग्नेचर मोहर करवा लेना है, ठीक है।
इसके अलावा भी दोस्तों बैंक मैनेजर के अलावा भी कई लोग हैं जिससे आप ऑथराइज करवा सकते हैं, सिग्नेचर करवा सकते हैं। क्लियर आपको नजर आ जाता होगा। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे नजर आता होगा, नीचे देखिए नजर आता होगा। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पर नजर आता होगा authorise official is the prescribed in para ten one point eight, ठीक है, of the N A P volume two. मतलब एक पीडीएफ फाइल आता है जो epfo द्वारा जारी किया गया, किन किन व्यक्तियों सब सिग्नेचर करवा सकते हैं। चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर बैंक मैनेजर आप नहीं करवाना चाहते तो इसके अलावा और किन किन व्यक्तियों से करवा सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए एक पीडीएफ फाइल ओपन कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास नजर आता होगा एम्प्लॉय प्रोवाइडिंग फॉर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। इसमें पूरा एक पीडीएफ फाइल है जिसमें पूरा यहाँ पे नियम कानून सब कुछ यहाँ पे को दिया गया है, ठीक है। ये आपके पास नजर आता होगा, अगर इसे पढ़ना चाहेंगे वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए मैं आपको डायरेक्ट पेज पर ही ले जाता हूँ। ये पेज नंबर 163 में है, ठीक है। जैसे दोस्तों स्क्रीन पर देख सकते हैं 163 मैंने टाइप कर दिया। उसके बाद मैंने सर्च कर देता हूँ। सर्च करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पर नजर आता होगा, देख सकते हैं, ये पढ़ सकते हैं और टेन पॉइंट वन एट नजर आता है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं टेन पॉइंट वन एट यहाँ पे एन ए पी वॉल्यूम टू नजर आता होगा। चलिए यही है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं टेन पॉइंट वन एट में यहाँ पे नजर आता होगा। चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस किस सब सिग्नेचर करवा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो सबसे पहले मजिस्ट्रेट नजर आता होगा, पहले मजिस्ट्रेट करवा सकते हैं, ठीक है। जो यहाँ पे फॉर्म पे यहाँ पे सिग्नेचर मोहर करवाना है वो दोस्तों आप मजिस्ट्रेट से करवा सकते हैं, पहले आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक गजेटेड ऑफिसर से करवा सकते हैं, पोस्ट या तो सब पोस्ट मास्टर होता है जो पोस्ट ऑफिस वगैरह होता है ना, पोस्ट ऑफिस में देखिएगा पोस्ट मास्टर उससे करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नजर आता है प्रेसिडेंट ऑफ विलेज यूनियन, जो विलेज का प्रेसिडेंट होता है उनसे करवा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे president of village panchayat where there is no union border, ठीक है, मतलब जो विलेज का पंचायत होता है वहां से आप करवा सकते हैं। चेयरमैन सेक्रेटरीज करवा सकते हैं, मतलब काफी सारा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का कोई मेंबर है सदस्य उनसे आप करवा सकते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली से भी करवा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नजर आता होगा municipal and municipal and municipal corporation का कोई व्यक्ति उससे करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हेडमैन, विलेज का हेडमैन देख सकते हैं यहाँ पे नजर आता होगा, मतलब दोस्तों आपके गांव का जो मुखिया वगैरह होता है ना, सरपंच वगैरह होते हैं ना, उनसे भी आप करवा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नोटरी पब्लिक से भी करवा सकते हैं, ठीक है, ये नजर आता होगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं member of central board of trust, कोई सेंट्रल बोर्ड का कोई ट्रस्ट का व्यक्ति है उससे भी करवा सकते हैं, देख सकते हैं, मतलब काफी सारे यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे लास्ट यहाँ पे देख सकते हैं नजर आता होगा, यहाँ पे जो बैंक वाला मैं बोल रहा था, यहाँ पे देख सकते हैं manager of the bank in which the bank account of the claimants is maintain, ठीक है। मतलब जो भी आपका पैसा आता है, सैलरी आता है, जिस बैंक अकाउंट में आता है उस बैंक का जो मैनेजर होगा, जो मेंटेन करता होगा, उससे आपको सिग्नेचर मोहर करवा लेना है, ठीक है, नजर आता होगा। मतलब दोस्तों यहाँ पे इतना लोग से आप किसी भी व्यक्ति से सिग्नेचर मोहर करवा सकते हैं, लेकिन सुन जो सबसे परफेक्ट होगा आपको बैंक से ही करवा लेना है, क्योंकि epfo का भी वही कहना है। और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ साफ साफ, यहाँ पे आपको अटैच कर देना है बैंक मैनेजर से, क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ से आपको मैंने प्रूफ दिखा दिया, तो अब आपको यहाँ घबराने की बात नहीं है। अगर आपका एम्प्लॉयर कंपनी बंद हो चुका है तो इस केस में आपको कहाँ सिग्नेचर करवाना है, सिंपल से आप अपना बैंक से करवा लीजिएगा, काफी बेस्ट रहेगा। अगर बैंक से नहीं हो पा रहा है तो दोस्तों आप जितना मैंने आपको बताया इनमें से किसी से भी आप करवा सकते हैं, क्लियर हो गया होगा। चलिए अब मैं आपको फॉर्म भरने का तरीका बता देता हूँ फटाफट। यहाँ पे भरना काफी ईजी है, ठीक है। सबसे पहले तो ऊपर देखिए यहाँ पे आपके पास mobile number email ID fill करने का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे mobile number email ID fill कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आ जाइए, नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे सबसे पहले आपको कंफर्म हो जाना आप क्या सेटलमेंट करना चाहते हैं, pf का फाइनल निकालना चाहते हैं या पेंशन का निकालना चाहते हैं या तो फिर एडवांस में निकालना चाहते हैं, ठीक है। एक बार में एक ही claim होगा, ठीक है। या pf का फाइनल निकालिए या तो फिर पेंशन का निकालिए या तो फिर एडवांस आप निकालना, ठीक है।
उसी के अनुसार यहाँ पे ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं वन नंबर में यहाँ पे pf का फाइनल सेटलमेंट है, पेंशन का फाइनल सेटलमेंट दूसरा मिल जाएगा, तीसरा हमसे एडवांस के निकालने के लिए यहाँ पे तीसरा मिल जाएगा, ठीक है। जो भी निकालना चाहते हैं उसके अनुसार यहाँ पे कॉलम आपको टिक मारना है, उसी के अनुसार सो नीचे आपको काफी सारा कॉलम मिल जाएगा, उसी के अनुसार आपको फिल करना होगा, ठीक है। चलिए मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। जैसे मान के चलिए यहाँ पे pf का फाइनल निकालना, चलिए इसमें मैं आप टिक मार देता हूँ, उसके बाद जो भी यहाँ पे कॉलम फिल होगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको दूसरा कॉलम में आपको जो भी नाम होगा कैपिटल लेटर में लिखिएगा। उसके बाद अगर आपके यूएन में फादर्स का नाम है वो अपना फादर्स का नाम दीजिएगा, अगर महिला है अपने पति का नाम दिए तो यहाँ पे अपना इस कॉलम के अनुसार फिल कर लीजिएगा। उसके बाद यूएन नंबर आप फिल कीजिएगा, उसके बाद जो भी आपका आधार नंबर इस बॉक्स में फिल कीजिएगा। उसके बाद छठा नंबर में आपको डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना है, उसके बाद सातवां नंबर में आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग फिल कर देना है, ठीक है। और आठवां नंबर में दोस्तों यहाँ पे नौकरी छोड़ने का जो तिथि होता है डेट ऑफ एग्जिस्ट वो यहाँ पे फिल करना है। अगर आप फाइनल निकालना चाह रहे हैं pf का या तो फिर पेंशन का तो यहाँ पे डेट ऑफ भी एग्जिस्ट भी फिल करना होगा, ठीक है। मतलब दोस्तों जो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा उसके अनुसार ही कॉलम फिल हो जाता है। क्लियर हो गया होगा, इधर आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप pf का एडवांस निकालते होंगे तभी दोस्तों यहाँ पे अमाउंट लिखाएगा, ठीक है। अगर नहीं निकाल रहे हैं, अगर आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर रहे हैं तब दोस्तों आपको इस बॉक्स को भी आपको खाली छोड़ देना, ठीक है। नजर आता है यहाँ पे जैसे तो आपके पास सिर्फ लिखा हुआ नजर आता होगा यहाँ पे नॉन रिटेबल आगामी उद्देश्य के लिए केवल है, ठीक है। मतलब आप एडवांस निकालते होंगे तभी आप अमाउंट यहाँ पे लिखिएगा, अदरवाइज दोस्तों अगर फाइनल सेटलमेंट कर रहे हैं तो आपको अमाउंट लिखने की जरूरी नहीं है। उसी के अनुसार से इधर पारा वगैरह आपके पास नजर आता है, तो एक बार आप इसे पढ़ लीजिएगा, खुद से ही भर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका मेन पार्ट आता है, यहाँ पे बैंक अकाउंट फिल करना, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, जिस भी बैंक अकाउंट में पैसा मंगाना चाहते हैं उसका पूरा डिटेल यहाँ फिल करना होगा। जैसे यहाँ पे पहला कॉलम में बैंक अकाउंट का नंबर फिल कीजिए, उसके बाद बैंक का नाम और एड्रेस फिल करना है, उसके बाद आईएफएससी कोड फिल करना है, उसके बाद पिन कोड फिल कर देना है यहाँ पे। उसके बाद इधर आपको पूरा एड्रेस फिल कर देना, ठीक है। जो भी आपका एड्रेस होगा वो फिल कर देने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे सिग्नेचर वाला यहाँ पे आपके पास कॉलम आ जाता है, तो यहाँ पे सबसे पहले आपका सिग्नेचर होगा। उसके बाद यहाँ पे नियोक्ता के हस्ताक्षर की जगह पर मैंने आपको बता चुका हूँ कि किस प्रकार सबको सिग्नेचर कहाँ से करवाना है, सब कुछ मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे बैंक मैनेजर्स करवा सकते हैं या दोस्तों काफी सारा वहाँ पे थे, जैसे आप आपके गाँव का जो भी पंचायत मुखिया वगैरह हो तो उससे भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो जो epfo का कहना है ज्यादा से ज्यादा जो पॉइंट वहाँ पे फोकस किया गया वो अपने बैंक मैनेजर से करवाने का ही फोकस किया गया। तो आप ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिए आप बैंक मैनेजर से ही करवा लीजिएगा, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया होगा। इतना फिल कर देने के बाद अब बारी रहता है डॉक्यूमेंट का। डॉक्यूमेंट सबसे मेन पार्ट है, आपका डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगाना है, कहाँ पर आपको जमा करना है, सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट दोस्तों सबसे पहले जो फॉर्म आपके पास स्क्रीन पर नजर आ रहा है इसे आपको डाउनलोड करके आपको भर लेना है। पहला डॉक्यूमेंट ये हुआ। दूसरा डॉक्यूमेंट आपका पास आधार कार्ड होगा वो लगा लेना है। तीसरा डॉक्यूमेंट आपके पास पैन कार्ड होगा वो लगा लेना है। चौथा डॉक्यूमेंट दोस्तों जो यहाँ पे आपके पास पासबुक का जो डिटेल दे रहे हैं, मतलब बैंक अकाउंट का डिटेल दे रहे हैं, जो पासबुक होगा उसका फर्स्ट पेज का आपको फोटोकॉपी ले लेना है, वो लगा लेना है। और दोस्तों आपको एक प्रूफ देना होगा कि आपने इस कंपनी में काम किया, तो प्रूफ के तौर पे आप अपना जो कंपनी का सैलरी स्लिप मिलता है वो दे सकते हैं। अगर सैलरी स्लिप नहीं है तो आईडी कार्ड होगा कंपनी द्वारा मिला होगा वो लगा देना। मतलब सिंपल समझ लीजिए कोई भी प्रूफ होगा कंपनी द्वारा काम किया उसका कोई तो कोई प्रूफ दिया होगा आपको, वो आपको लगा लेना है, ठीक है। इतना डॉक्यूमेंट आपको लगा लेना, डॉक्यूमेंट आपको ध्यान से समझ लिए होंगे, ठीक है। इतना डॉक्यूमेंट लगाने के बाद सबको जमा कहाँ करना वो समझ लीजिए।
आपका जो रीजनल pf ऑफिस होगा वहां पर आपको जमा कर देना। जमा कर देने के बाद डॉक्यूमेंट आपको सबमिट कर देना। सबमिट कर देने के बाद विद इन ही कुछ दिन के अंदर ही आपका बैंक अकाउंट में जो भी अमाउंट आपका होगा वो ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है। आपको समझ आ गया। तो यही था प्रोसेस दोस्तों। अगर आपका कंपनी बंद हो चुका है, आपके pf अकाउंट में किसी भी प्रकार से केवाईसी अपडेट नहीं है और आप claim करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बता चुका हूँ, ठीक है। आशा करता हूँ जानकारी सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। किसी प्रकार डाउट होगा दोस्तों और भी कुछ जानना चाहते हैं या तो किसी प्रकार से आपके मन में दिमाग में कोई भी कंफ्यूजन कुछ पूछना चाहते हैं डायरेक्ट कमेंट कर सकते हैं। वीडियो के नीचे देखिए कमेंट बॉक्स मिलता है, वहाँ कमेंट कर सकते हैं, या तो फिर हमारे इंस्टाग्राम पर भी जाकर के वहाँ पे पूछ सकते हैं। वहाँ पे जो भी जानकारी होगा मैं आप लोग को बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। आशा करता हूँ वीडियो आप लोग को अच्छा लगा और कंप्लीट जानकारी मिल गया होगा। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार से वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए रेड कलर सब्सक्राइब का बटन मिलता है, उस पर क्लिक कर देना है। बेल घंटी भी आप लोग को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। फिर से मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक जय हिंद जय भारत।